जय हिंद साथियों, सरकारी शिक्षक के लिए आपके लिए एक महत्वपूर्ण सीरीज है, जहां पर आज हम लोग जीएस, जीके, करंट, विविध रीजनिंग माने समसामयिकी के साथ विविध वो अनिवार्य प्रश्न जो आपको सिलेक्शन के लिए सिलेक्शन के नज़दीक पहुंचाने में सबसे अहम और महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी। तो इस वीडियो के अंत तक कॉपी कलम लेकर बने रहेगा। अगर आपको अब की बार एक सीट हमारे कहना है तो ये केवल कहने से नहीं बल्कि आपकी मेहनत से होगी। आज के जो प्रश्न हैं आपके लिए, ये आपकी परीक्षा के दृष्टिकोण से तैयार किए गए हैं, जो उसकी I Q level है वहां से, ताकि अगर आप भर्ती परीक्षा में जाएं तो आपको बहुत सारे प्रश्न ऐसे हों जो हूबहू मिल जाए, और ऐसा रिकॉर्ड भी रहा है। आप पहले से इस बात को भली भांति जानते होंगे। तो चलिए आज के सेशन के अंत तक जुड़े रहिएगा, लेकिन बशर्ते कॉपी कलम लेकर बैठिएगा, क्योंकि बहुत सारे ऐसे टॉपिक तथ्य मिलेंगे जिसे आपको नोट डाउन करते रहना पड़ेगा। पहला प्रश्न आपके डिस्प्ले पे दिख रहा होगा कि वल्लभी विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है। यह इतिहास का प्रश्न है, आपके सिलेबस में है। यहाँ पे यह पचास नंबर की तैयारी है जो सभी के लिए महत्वपूर्ण और अनिवार्य है। तो जो वल्लभी विश्वविद्यालय है, तो आइए हम बात करते हैं। प्राचीन काल में हमें बौद्ध धर्म के तीन प्रमुख केंद्र मिलते हैं प्राचीन काल में। अगर हम पहले की बात करें तो पहला था नालंदा, दूसरा पहला कौन था? नालंदा। अगर दूसरे की बात करें, दूसरा विक्रमशिला, ये प्राचीन काल के थे और हम लोग यही दो ही अभी तक पढ़ते आए हैं। लेकिन आज हम आपको तीसरा बताएंगे जो आपके परीक्षा के लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा। जो तीसरा है वह है आपका वल्लभी। तीसरा क्या था? वल्लभी। आइए इसके बारे में थोड़ी बातें हम आपको रिपीट करना चाहेंगे, रिवीजन करना चाहेंगे। देखिए, प्राचीन काल में बौद्ध शिक्षा के तीन प्रमुख केंद्र थे, नालंदा, विक्रमशिला, वल्लभी। मेरा सवाल आप सभी से है कि आपको ये बताना है विक्रमशिला का स्थापना किसने किया था, नालंदा के विद्यालय की स्थापना किसने किया था। वल्लभी के बारे में बताने जा रहा हूं। देखिए, नालंदा बिहार में आधुनिक पटना के पास में है। यहाँ पे अगर हम नालंदा की बात करें, अगर हम यहाँ पे नालंदा की बात करें तो यहाँ पे महायान बौद्ध धर्म की शिक्षा का एक प्रमुख केंद्र था। लेकिन अगर वल्लभी की बात करें तो ये गुजरात में, कहाँ पे? गुजरात में। गुजरात के किस स्थान पर? जी हाँ, कठियावाड़। किस स्थान पर? कठियावाड़। रट लीजिएगा, कॉपी कलम लेकर बैठिएगा। अगर आपको सिलेक्शन लेना है, एक सरकारी शिक्षक बनना है तो याद रखिएगा ये कहाँ पर है, ये आपने एकदम विस्तृत रूप से देखना है, जानना है, समझना है। अब यहाँ पे वल नामक स्थान पर है। यहाँ पे यह हीनयान बौद्ध धर्म की शिक्षा का प्रमुख केंद्र था। किसका? हीनयान, ध्यान रहे, हीनयान। और ये महायान। नालंदा क्या था? महायान। देखिए कितनी इंपॉर्टेंट, कितनी छोटी छोटी चीजें आपको यहाँ पे मिल रही है, लिखना चाहे तो लिख सकते हैं। विक्रमशिला भागलपुर के पास था। विक्रमशिला की स्थापना धर्मपाल ने की थी। यहाँ पे मंदिर मठ बनवाए गए थे।
वाराणसी हिंदू अगर बात करें तो जो वाराणसी में है वहां पे हिंदू संस्कृति धार्मिक शिक्षा का प्रमुख केंद्र था। चलिए, बुद्ध के समय उज्जैन अवंती राज्य की राजधानी थी। उज्जैन जो है वह अवंती राज्य की राजधानी थी। अब आपको बताना है नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने किया था। दूसरा, विक्रमशिला विद्यालय की स्थापना किसने किया था। तीसरा, वल्लभी। ये तीनों को लिख लीजिएगा, एक नोट्स बन जाएगा और ये ऐसे यूनिक प्रश्न है जो परीक्षा में हूबहू आएगा। जल्दी से वीडियो को शेयर कर दीजिए, साथ ही मित्रों तक पहुंचा दीजिएगा। अब है सप्तपर्णी गुफा है। जितने साथी वीडियो को देख रहे हैं बताइए आप लोग कि सप्तपर्णी गुफा है कहाँ स्थित है, सभी लोग बताइएगा। देखिए यह भी प्राचीन इतिहास का सवाल है, यहाँ पे याद रखिएगा यह जो सप्तपर्णी गुफा है, जी हाँ, यह वैभरा की पहाड़ियों में, कहां पर है ये? वैभरा की पहाड़ियों में है। और जो वैभरा की पहाड़ियां पर ये सप्तपर्णी गुफा स्थित है। और ये कहां पर है? यह है आपका, जी हाँ, राजगिरी में है। कहां पर है? राजगिरी में। राजगिरी को इसे राजगीर भी कहते हैं, इसे राजगीर भी कहते हैं। परीक्षा में कभी कभी राजगीर आ जाता है तो लोग गलती कर जाते हैं, तो इसलिए इस चीज को रट लीजिएगा। अब हम बढ़ते हैं और आगे। अगला है आपके सामने, किस सिख गुरु ने विद्रोही राजकुमार खुसरो की सहायता धन एवं आशीर्वाद से की थी? पहला प्रश्न, खुसरो किसका मूल नाम था? किस मुगल बादशाह, किस मुगल शासक, किस मुगल राजकुमार का वास्तविक नाम खुसरो था? सभी साथी जितने भी वीडियो को देख रहे हैं, अगर आप सिलेक्शन के लिए पढ़ रहे हैं, सवाल का जवाब जरूर दीजिएगा। देखिए यहां पर इस प्रश्न का अगर उपयुक्त विकल्प जो है वो है अर्जुन देव। कौन है? गुरु अर्जुन देव। जी हां, सिख गुरु अर्जुन देव ने जहांगीर के पुत्र खुसरो की सहायता की थी और उसके परिणाम स्वरूप जहांगीर ने उन्हें मृत्यु दंड भी दिया था, उन्हें मृत्यु दंड भी मिला था। अब हम चलते हैं एक और अगले प्रश्न के लिए। यार जल्दी से वीडियो को शेयर कर दीजिए, लोगों तक पहुंचाइए अगर आप सिलेक्शन के लिए इस सीरीज को पढ़ रहे हैं तो। अगला है, निम्नलिखित में से किस क्रांतिकारी की फांसी गोरखपुर जेल में हुई थी? काफी इंपॉर्टेंट सवाल है, लोगों के लिए महत्वपूर्ण भी है, तो मैं चाहूंगा कि आप लोग इस प्रश्न का जवाब जरूर दीजिएगा। देखिए, हम अगर काकोरी घटना की बात करें तो काकोरी कांड आप लोग जानते होंगे, ये आधुनिक भारत के इतिहास, राष्ट्र भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का सवाल है। अगर हम काकोरी कांड की बात करें तो एक प्रश्न आपका यहाँ पे तैयार हो जाए कि काकोरी कांड कब हुआ था, तो यह है नौ अगस्त उन्नीस सौ पच्चीस, नौ अगस्त उन्नीस सौ पच्चीस को काकोरी घटना घटी थी। इनमें रामप्रसाद बिस्मिल, अशफाक उल्ला खां, रोशन सिंह, राजेंद्र लहड़ी पर मुकदमा चलाकर फांसी दी गई। इसमें रामप्रसाद बिस्मिल को जो फांसी है वो कहाँ पे दी गई थी? रामप्रसाद बिस्मिल को जो फांसी दी गई थी वह गोरखपुर के जेल में दिया गया था। जी हाँ, रट लीजिएगा आप लोग। जबकि राजेंद्र लहड़ी को गोंडा में, राजेंद्र लहड़ी को अगर पूछ लिया जाए तो रटना चाहे तो लिख लीजिएगा, इन्हें गोंडा में फांसी दी गई थी। अगर रोशन सिंह की बात करें तो इलाहाबाद में, वर्तमान नाम प्रयागराज। अशफाक उल्ला खां, इनको फैजाबाद में फांसी दी गई थी। कहां पे? फैजाबाद में। तो यहां पर हमने ये देखा कि एक प्रश्न के साथ आपके कितने प्रश्न तैयार हो गए। तो आप चाहे तो इसकी स्क्रीनशॉट रख लें, आप चाहे तो इसके कॉपी में नोट डाउन कर लें, लेकिन मेरा आपसे एक निवेदन है कि जितने लोग इस वीडियो को देख रहे हैं जल्दी से वीडियो को शेयर करें। यह video Facebook page e learning with Durgesh, YouTube channel e learning with Durgesh, e learning with Durgesh के एप्लीकेशन पर मेरे द्वारा निःशुल्क आपको उपलब्ध है। इसलिए इस प्रश्न का उत्तर ए राइट आंसर है। अगला सवाल आपके सामने है, ध्यान से देखिएगा जितने लोग वीडियो को लाइव देख रहे हैं। अधोलिखित उच्चावच आकृतियों पर ध्यान दीजिएगा। एक सवाल मेरा आपसे है, उच्चावच किसे कहते हैं? जितने भी साथी वीडियो को देख रहे हैं जवाब दीजिएगा, उच्चावच किसे कहते हैं? सिलेक्शन लेना है, सरकारी शिक्षक जो बनना है। आइए यहाँ पे ध्यान से देखते हैं। देखिए यहाँ पर दक्षिण से उत्तर की ओर अगर देखें, अगर हम यहाँ पे उपरोक्त उच्चावच आकृतियों का दक्षिण से उत्तर की ओर अगर बढ़ते हुए क्रम में देखें, देखिए यहाँ पे मैं एक भारत का मैप बना दे रहा हूँ ताकि आप लोग को जैसे चीजें कुछ क्या हो स्पष्ट हो। मैं बहुत बढ़िया तो नहीं, लेकिन मैं आपके समझने भर के लिए चीजों को बना दे रहा हूं, ठीक है। अब यहां पे कह रहा है दक्षिण से उत्तर की तरफ, मतलब अगर मानचित्र में दक्षिण से उत्तर कह दे तो मतलब ये हो गया साउथ माने, और ये हो गया नॉर्थ, माने दक्षिण से उत्तर की तरफ आपको बताना है। अब आपको बताना सीधी सी बात, अगर यहाँ पे आप देखें तो लद्दाख उत्तर में है, जास्कर, धौलाधर, काराकोरम। तो ध्यान से एकदम देखिएगा कि क्रमशः अगर देखा जाए तो धौलाधर, जास्कर, लद्दाख और काराकोरम स्थित है। काराकोरम, लद्दाख, जास्कर श्रेणियां ट्रांस हिमालय की भाग है। देखिए इसका ट्रिक है, जैसे क ल जा, काराकोरम हो गई, सबसे उत्तर में काराकोरम, उसके नीचे लद्दाख, फिर जास्कर। समझ में आ रहा है ये? लेकिन दक्षिण से उत्तर की तरफ जाना है तो यह काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, उसके नीचे धौलाधर है। मतलब यहां पर अगर हम देखें दक्षिण से उत्तर की तरफ जाना है तो यहां पर इस प्रश्न का जो सही विकल्प होगा वह है आपका ये। सब नीचे से अगर ऊपर की तरफ जाएंगे, मतलब नीचे से जा रहे हैं तो पहले धौलाधर होगा, ठीक है, फिर यह जे है, फिर जास्कर दूसरे पे आएगा, ठीक, तीसरे पर आपका लद्दाख आएगा और चौथा काराकोरम आएगा। ये तीनों ट्रांस हिमालय का हिस्सा है। ये भारत के हिमालय में मैंने आपको पढ़ाया है, अगर आपने सीरीज को ध्यान से पढ़ा होगा।
समझ में आया आप लोग को? ये सिलेक्शन के लिए सरकारी शिक्षक जो बनना है आपको। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। देखिए प्रश्न का ट्रेंड बदल रहा है, अब आप लोग को ऐसे ही प्रश्न परीक्षा में मिलेंगे पढ़ने को। अगला सवाल, यह भी भारत के भूगोल का सवाल है। निम्नलिखित राज्यों में कौन सा पटकाई पहाड़ियों में संलग्न नहीं है? जी हाँ, निम्नलिखित में से कौन सा पटकाई बुम जो है उनकी श्रेणी में सम्मिलित नहीं है? जल्दी जल्दी कमेंट सेक्शन में जाइए और दिए गए प्रश्न का जवाब दीजिएगा, क्योंकि अब की बार एक सीट हमार। देखिए राज्यों में पटकाई बुम की पहाड़ियां बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। तो जो पटकाई बुम की पहाड़ियां हैं वो कहां कहां है, ध्यान से देखिएगा। अगर पटकाई बुम पूछेगा तो ये असम में है, ठीक। असम के बाद अगर पूछ दिया जाए तो असम के अलावा कहां पे है? मणिपुर में भी है, उसके बाद मेघालय में भी है, ये मणिपुर में भी है, मेघालय में भी है, उसके बाद मिजोरम में भी है, नागालैंड में भी है, लेकिन त्रिपुरा राज्य में पटकाई बुम की पहाड़ियां नहीं हैं। अब त्रिपुरा में जो है वो कौन सी पहाड़ी है? यहाँ पे मीजो की पहाड़ियां हैं, यहाँ पर है मीजो की पहाड़ियां, मीजो की, ये बांग्लादेश से तीन तरफ से घिरा हुआ है। इसलिए प्रश्न का उत्तर क्या होगा? बी। जो गलत है वही आपका सही होगा, क्योंकि यहाँ पे पूछा है निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है। तो यहाँ पे सभी लोग स्पष्ट रूप से जान लीजिएगा कि अगर पूछ लिया जाए पटकाई बुम की पहाड़ियां कहां कहां है, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, असम और मेघालय में है, लेकिन त्रिपुरा में मीजो की पहाड़ियां हैं। ठीक यार, वीडियो को लोगों तक पहुंचाइएगा सभी लोग, यार लाइक तक नहीं किया आप लोगों ने, पैसा नहीं कटेगा। चलिए, लक्षद्वीप टापू कहां पर है? एकदम हलवा सवाल है, जितने लोग वीडियो को लाइव देख रहे हैं। अब लक्षद्वीप कहां है, पहले इसकी राजधानी भी आप लोग को जवाब देना है। भैया लक्षद्वीप की राजधानी क्या है? इतने इससे हलवा सवाल अगर आपको मिल जाए फिर आप बताइएगा। इस सिलेक्शन का जो पैमाना है ना वो बहुत ज्यादा पढ़ने से नहीं है, टेक्निकल सवाल अगर आप नहीं पढ़ेंगे तो परीक्षा में गड़बड़ी। देखिए यही आपका लक्षद्वीप है, यही आपका लक्षद्वीप है। यह एक द्वीप है जिसकी राजधानी कवरत्ती है। ये बताइए कहां पर है? एकदम हलवा सवाल है। ये दक्षिण भारत में है, दक्षिण पूर्वी भारत में है, बंगाल के पूर्वी तट पर है? जी नहीं, ये दक्षिण पश्चिम भारत में है। यह इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? ए इसका राइट आंसर होगा। एकदम हलवा सवाल है, रटने वाला सवाल है, लेकिन अगर टेक्निकल देख रहे हैं, जैसे ये मैप हो गया हमारा, अगर मैं भारत में आके इस, इस तरह से मैं अगर काटूं तो देखिए ऐसे ही, तो ये यहां पे है, ये इस हिस्से, इसको ही कहते हैं दक्षिण पश्चिम, ठीक है। इसलिए इसकी उत्तर जो होगा वह ए सही है। अगला सवाल है आपके लिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। आपने देखा होगा आजकल की भर्ती परीक्षा में ऐसे प्रश्न बहुत ज्यादा ट्रेंडिंग में पूछे जाते हैं, कूट वाले सवाल। कह रहा है कि सागरों के ऊपर लगभग तीस से पैंतीस डिग्री उत्तर और दक्षिण अक्षांश पर विद्यमान दो कटिबंधों में से प्रत्येक को अश्व अक्षांश कहते हैं। आइए इसके बारे में जानते हैं, क्या यह सही है? जी हाँ, यहां पर ध्यान से देखना होगा और ध्यान से चीजों को जानना होगा। अगर हम यहां पे देखा जाए, यहां पर सागरों के दोनों पर दक्षिण अक्षांश में कटिबंधों को प्रत्येक कहते हैं और हार्द अक्षांश निम्न दाब कटिबंध है। यहां पर यहां पे दोनों को बताना है क्या इसमें सही है। जी नहीं, जो अश्व अक्षांश है, ध्यान दीजिएगा, इसे अश्व अक्षांश कहते हैं। अश्व, मैंने इसको वायु आ, एक टॉपिक पढ़ाया था मैंने, पवन वायु मानसून, वहां पे मैंने बताया ये है उच्च वायु दाब है। क्या है? उच्च उच्च दाब है, मतलब यहाँ पे केवल एक सत्य है, यहाँ पे दूसरा गलत है। यह उच्च दाब पेटी है। कारण यह है, उच्च दाब पेटी का मतलब यह है यहाँ पे प्रेशर ज्यादा बनता है जब इस क्षेत्र पर जहाज पहुंचता था। जब देखिए जीरो डिग्री हो गया, ये हो गया आपका तीस पैंतीस, जब यहाँ पे जहाज पहुंचता तो उस पर दाब वायु का पड़ता, जहाज डूबने लगता। तो जो व्यापारी होते थे इस पर लोदे जो घोड़े होते थे उसको सागरों में फेंक देते, और जब सागर में घोड़े फेंक देंगे तो सागर में क्या होगा, घोड़े चले जाएंगे और हल्का हो जाएगा। इसलिए इसको अश्व अक्षांश के नाम से जानते हैं, हॉर्स अक्षांश के नाम से जाना जाता है, जो तीस पैंतीस अंश अक्षांश पर पृथ्वी के दोनों गोलार्धों में फैला हुआ है। और यह एक उच्च वायु दाब कटिबंधित क्षेत्र है, उच्च वायु दाब की पेटी है। तो आप लोग समझ लिए। जल्दी से हम चलते हैं और अगले प्रश्न की तरफ, सिलेक्शन लेना है। ठीक, अगला सवाल देख रहे हैं, कूट वाले सवाल आपके लिए ज्यादा आ रहे हैं। नीचे दिए गए झीलों को क्षेत्रफल की दृष्टि से सही अवरोही क्रम में बताइए। अवरोही क्रम क्या होता है? मतलब ये है, आपने पढ़ा होगा मैथ में असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर, ये माने घटते हुए क्रम में है। तो जल्दी जल्दी बताइए। देखिए यहां पर सबसे बड़ा, अगर हम यहाँ पे देखें तो सबसे बड़ा कौन सा झील है? Lake Superior. फिर उसके बाद प्रश्न के हिसाब से विक्टोरिया, फिर उसके बाद आपका बैकाल झील, बैकाल झील की विशेषता है, चौथा ग्रेट बी है। यहाँ पे सभी झीलों की विशेषता है लेक सुपीरियर, लेक बैकाल, इन दोनों की अपनी अपनी एक बड़ी विशेषता है। इसका जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। ठीक, अब यहां पर आपको बताना इस प्रश्न का सही विकल्प क्या होगा, जल्दी जल्दी कमेंट करिए। यहां पे चार तीन दो एक एकदम उल्टा है, क्रम को ही पलट दिया है। ठीक है, पहले क्लास पढ़िए, सिलेक्शन लेना एक सीट हमार, लेकिन बिना मेहनत के नहीं होगा। तख्तो ताज ऐसे नसीब नहीं होना है। अब देखिए, निम्नलिखित पद्धतियों में कौन सी कृषि में जल संरक्षण में सहायता कर सकती है, बताइए जल्दी जल्दी कमेंट करके। देखिए यहां पर क्या होगा कि भूमि की कम या शून्य जुताई होगी तो जल संरक्षण होगा। खेत की सिंचाई पूर्व जिप्सम का प्रयोग, इससे भी जल संरक्षण होगा। फसल अवशेष को खेत में ही रहने देना, इससे होगा। माने एक दो तीन, माने खेत में कृषि के लिए जल संरक्षण में यह तीनों बिंदु सहायता कर सकते हैं। जी हां मेरे सभी प्यारे मित्रों, साथियों, भावी शिक्षकों, अगला सवाल आपके सामने है। जी हाँ, निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? जी हाँ, देखिए इसकी जो नोट्स है वो टेलीग्राम पर आपको उपलब्ध होगी। सभी लोग टेलीग्राम पर durgesh sir सर्च करके जुड़िएगा या डिस्क्रिप्शन में लिंक है जुड़िएगा। और आओ बाकी क्लास के लिए E-Learning with Durgesh का ऐप इंस्टॉल कर लीजिए। निःशुल्क क्लास ये देश हित में राष्ट्र हित में है। आइए यहाँ पर देखते हैं सभी लोग जितने लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं कि कौन सा सही नहीं है। सेब की भंडारण गुणवत्ता कैल्शियम की कमी से घटती है, सही बात। भारत में पश्चिमी बंगाल सर्वाधिक सब्जी उत्पादक राज्य है, बताइए सभी लोग, सही बात। अलसी तिलहनी फसल भारत में भर में उगाई जाती है, जी नहीं। तृतीय पीढ़ी की पीड़कनाशी को सर्वप्रथम सी एस विलियम्स ने प्रस्तावित किया, जी हाँ ये भी सही है। माने जो गलत है वही आपका सही है, क्योंकि यहाँ पे प्रश्न पूछा है निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है। अगला सवाल आपके सामने है, देखने सारे सब्जेक्ट इसमें जुड़े हुए हैं। शक्तिमान और शक्तिमान टू आंशिक परिवर्तन कौन सी फसलें हैं? यह है आपकी मक्का की। और सबसे जल्दी निम्नलिखित में से कौन सा फसल तैयार होता है? अब यहाँ पे सही सुमेलित कौन सा नहीं है, जल्दी से बताइए। देखिए चना में विल्ट बीमारी होती है, मटर में बुकनी, बाजरा में अरगट, धान में हरित बाल नहीं होता। जी हाँ, ये हरित बाल जो होता है ये बाजरे में होने वाला रोग है, ये बाजरे में होने वाला रोग है, ये रट लीजिएगा सभी साथी। अगला सवाल आपके सामने है, शायद आपको दिखाई दे रहा होगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कह रहा है कार्बन क्रेडिट संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है। यहां पर आपको गलत कथन को छांटना है, सही कथन नहीं, तीन सही एक गलत है। प्रायः लोग सवाल नहीं पढ़ते और गलती कर जाते हैं। जल्दी जल्दी बताइए। देखिए कार्बन क्रेडिट प्रणाली क्योटो प्रोटोकॉल के संयोजन में संपुष्ट की गई थी, सही है। कार्बन क्रेडिट उन देशों या समूहों को प्रदत्त की जाती है जो ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन घटाकर उसे उत्सर्जन अभ्यंश के नीचे ला चुकते हैं, ये भी सही बात है। मतलब ये इंपॉर्टेंट है। क्रेडिट कार्बन क्रेडिट का लक्ष्य कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन में हो रही वृद्धि पर अंकुश लगाना, सही बात। कार्बन क्रेडिट क्रय विक्रय संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के द्वारा समय समय पर नियत मूल्यों पर, जी नहीं, यह कोई मूल्य नहीं होता, यह एक पुरस्कार होता है। जब हम पर्यावरण की सीरीज पढ़ाएंगे तब वहां पे मैं आपको बताऊंगा इसमें जो क्रय विक्रय होता है इसका क्या कॉन्सेप्ट है। आप अपने घर में अगर सोलर पैनल लगवाना चाहते हैं उसमें सब्सिडी मिलती है, तो मैं आगे बताऊंगा वह सब्सिडी कहाँ से आती है, क्यों सब्सिडी दी जाती है। अगर आप सोलर पैनल का इस्तेमाल करते हैं वहां पे क्यों, ऐसा क्या कारण है। यार वीडियो को शेयर करिए, आपकी संख्या कम हो रही है। तीन डॉट बिंदु पर क्लिक कर कर वीडियो की क्वालिटी बढ़ाइए और लोगों तक पहुंचाइए। आप साथ दीजिए, हम सिलेक्शन देंगे आपको।
अगला सवाल आपके सामने है, कार्टाजेना प्रोटोकॉल का संबंध पूछा है। ये इंपॉर्टेंट है, ये पर्यावरण का सवाल है, ये सभी के लिए महत्वपूर्ण है, ये अंतरराष्ट्रीय संधि है, ये जैव सुरक्षा से संबंधित है। और इसे कब स्वीकार किया गया था? ये जैव सुरक्षा से संबंधित है, इसे कब स्वीकार किया गया था? यहां पर अगर स्वीकार करने की बात किया जाए कि स्वीकार करना कब एक्सेप्ट किया गया था इसे, तो यह कब एक्सेप्ट किया गया था? यह उनतीस जनवरी सन दो हज़ार को स्वीकार किया गया था। लेकिन अगर लागू की बात की जाए कि यह लागू कब किया गया, तो कितने लोग को यह पता, क्योंकि परीक्षा में आजकल मिलान करने में पूछा जाता है, यह ग्यारह सितंबर दो हज़ार तीन को लागू किया गया। भारत में कब इसकी पुष्टि की गई? अगर ये भारत में पूछ दिया जाए तब तब तो कहेंगे सर हमको पता ही नहीं है। तब यह आएगा सुभाष चंद्र बोस जी की जयंती में। जैव सुरक्षा का प्रो, काटा पोटा जो काटा प्रोटो कार्टाजेना प्रोटोकॉल है, भारत का संबंध तब जाकर होता है जैव सुरक्षा से तेईस जनवरी दो हज़ार तीन को। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। फरवरी दो हज़ार अठारह में जारी भारत में वनों की स्थिति रिपोर्ट के अनुसार भारत का कितना प्रतिशत भाग वन क्षेत्र के अंतर्गत आता है? तो ये दो हज़ार पंद्रहवीं ये ये पंद्रहवीं थी, ये भी पूछा जाता है यह कौन सी वन रिपोर्ट थी, तो ये पंद्रहवीं वन रिपोर्ट थी। तब यहां पर इस प्रश्न का जो सही विकल्प है वो लगभग तेईस परसेंट है, जो देश के कुल भौगोलिक क्षेत्र का लगभग इक्कीस परसेंट है। अगर यहाँ पे देखा जाए तो ये कितना था, इक्कीस दशमलव पांच चार प्रतिशत। ठीक है, तो यहाँ पर आगे देखेंगे भौगोलिकरण क्या है, सारी सारी चीजों को पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ पर इस प्रश्न का उत्तर जो होगा वो तेईस परसेंट है। ठीक है, चलते हैं और अगले प्रश्न की तरफ। अगला सवाल आपके लिए है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। सभी लोग ध्यान से देखिएगा जितने लोग वीडियो को लाइव देख रहे हैं। देखिए, भारतीय पशु कल्याण बोर्ड पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के अधीन स्थापित है, जी नहीं। राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण एक सांविधिक निकाय है, जी हाँ। बाघ दिवस कब मनाया जाता है, कमेंट करके बताइए। राष्ट्रीय गंगा नदी द्रोणी प्राधिकरण की अध्यक्षता प्रधानमंत्री करते हैं, सही बात। इसका मतलब यहां पर इसका उत्तर जो होगा केवल दो और तीन सही है। ठीक, क्लियर। अब देखिए, अब यहां पर हमारे सामने भारतीय संविधान के सवाल आ रहे हैं, तो जितने भी साथी यार वीडियो को शेयर कर दीजिए।
अच्छा, एक सवाल यहाँ पर आया है कि वन रिपोर्ट वाला, तो मैं चाहूँगा इससे वहाँ पे जो वन रिपोर्ट है उसकी मैं पूरी पुष्टि कर दूं पहले, क्योंकि काफ़ी लोग यहाँ पर पढ़ रहे हैं सवाल को। देखिए यहाँ पे एक एक करके मैं बता दूं, अगर दो हज़ार ध्यान से अगर आप लोग देखेंगे तो मैं एक एक करके सारी चीज़ों को क्लियर कर लूंगा। अगर दो हज़ार सत्रह की रिपोर्ट देखेंगे, दो हज़ार सत्रह की रिपोर्ट, तो यहाँ पर आपका है इक्कीस दशमलव पाँच चार परसेंट। अगर दो हज़ार अट्ठारह की रिपोर्ट देखेंगे तो यहाँ पर ये कितना है, तेईस परसेंट है। ये कितना है, तेईस परसेंट। अगर हम दो हज़ार जी हाँ, अगर कुल भौगोलिक क्षेत्र की बात की जाए, अगर हम कुल भौगोलिक क्षेत्र की बात करें चौबीस दशमलव चार परसेंट है। ठीक है, कब, अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, अगर हम यहाँ पर दो हज़ार उन्नीस की बात करें, दो हज़ार उन्नीस में, तब यहाँ पर है चौबीस दशमलव पाँच छः परसेंट। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, I S F R जो है देश के भौगोलिक क्षेत्र का चौबीस दशमलव पाँच छः परसेंट है। और अगर हम देश में कुल वनावरण या कुल वृक्षारोपण की बात करें, भौगोलिक क्षेत्र में चौबीस दशमलव चार जीरो परसेंट है। ठीक, अगला है, सेवानिवृत्त होने के पश्चात सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश कहां वकालत कर सकते हैं? एकदम इंपॉर्टेंट है, एकदम इजी, ये हमने पढ़ाया है। अगर आप सभी का उत्तर ये सही हो जाए, इसका मतलब आप तैयारी बेहतर तरीके से कर रहे हैं। और क्या, देखिए, वह किसी भी न्यायालय में नहीं कर सकता। सर्वोच्च न्यायालय का, सर्वोच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश होते हैं, भारत के किसी भी न्यायालय में वह सुनवाई नहीं कर सकते। भारत के संविधान में निम्न किसके विरुद्ध अभियोग चलाने का प्रावधान नहीं है? सभी लोग फटाफट कमेंट करिएगा और कमेंट करने के बाद दिए गए प्रश्न का जवाब दीजिएगा। सभी लोग बताइए फटाफट कमेंट करके। जितने लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं बताइए, जितने लोग देख रहे हैं फटाफट बताइए। बहुत सही आप लोग बता रहे हैं। यहां पे देखिएगा, राष्ट्रपति के विरुद्ध महाभियोग की प्रक्रिया, भारत के मुख्य न्यायाधीश के प्रति अतिक्रमण जो है उसके बारे में आगे बताएंगे आपको, और उपराष्ट्रपति के, लेकिन राज्यपाल जो होता है यह राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपना पद धारण करता है। यहां पर अगर महाभियोग की बात की, संसद द्वारा राष्ट्रपति को, उपराष्ट्रपति को, मुख्य न्यायाधीश के इनके भी खिलाफ अभियोग लाया जा सकता है, लेकिन राज्यपाल के विरुद्ध नहीं लाया जा सकता। ठीक, जम्मू कश्मीर राज्य के कार्यकारी अध्यक्ष का पदनाम उन्नीस सौ पैंसठ में सदर रियासत से राज्यपाल में बदल दिया गया, किसके द्वारा गया? क्योंकि अभी आपने देखा जम्मू कश्मीर एक केंद्र शासित प्रदेश बना है, तो यहां से आपके परीक्षा में सवालों की बौछार लग जाएगी।
बताइए जल्दी जल्दी आप। देखिए जम्मू कश्मीर राज्य के संविधान में छठे संविधान संशोधन द्वारा कब, उन्नीस सौ पैंसठ में वहां पे सदर ए रियासत राज्यपाल बदल दिया गया और जहां पे प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री के रूप में प्रस्तावित किया गया। तो कब बताइए सभी लोग? जम्मू कश्मीर राज्य के छठे संशोधन के द्वारा सी इस प्रश्न का सही जवाब है। और दो हज़ार उन्नीस में जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम दो हज़ार उन्नीस के तहत जम्मू कश्मीर तथा लद्दाख को एक केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया। ये सीरीज आपको तब तक मिलेगी जब तक आपका सिलेक्शन ना हो जाए। राज्य विधानसभा निम्नलिखित में से किसके निर्वाचन में भाग लेती है? सभी लोग फटाफट कमेंट करें। देखिए यहां पे राष्ट्रपति, भारत के राष्ट्रपति में किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद चौवन ख में। राज्य विधानसभा जो होती है ये भाग लेती है। ठीक है, मतलब यहां पर अगर आप लोग ध्यान से देखेंगे भारत के उपराष्ट्रपति के चुनाव में नहीं लेती। राज्य के विधान परिषद के सदस्य के रूप में, राज्य की विधान परिषद अनुच्छेद एक सौ तिहत्तर तीन, राज्यसभा के सदस्यों के लिए अस्सी चार। लेकिन उपराष्ट्रपति के चुनाव में राज्य की जो विधानसभा होती है यह भाग नहीं लेती। उपराष्ट्रपति यहां कहां दिया गया? ये अनुच्छेद ध्यान दीजिएगा, भारत का उपराष्ट्रपति होगा और उसका निर्वाचन छाछठ एक में है। संसद के दोनों सदन राज्यसभा लोकसभा भाग लेते हैं, लेकिन विधानसभा उसमें भाग नहीं लेता। ठीक है, ये रट लीजिएगा। ऐसे प्रश्न हैं जो आपकी परीक्षा में बार बार पूछे जाते हैं। मैंने यहां पर एक, तीन और चार जिनके निर्वाचन में राज्य की विधानसभा भाग लेती है। ठीक यार, वीडियो को शेयर कर दीजिए, पैसा नहीं कटेगा, लाइक नहीं किया तो लाइक भी कर दीजिएगा। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? बताइए। देखिए जो सूर्या है ये अलसी की प्रजाति नहीं है, यह आम की प्रजाति है, पपीता की है, आलू की है। ठीक है, सरसों को वरुणा है, मटर का सपना, मूंगफली का कौशल है। कौन सा पदार्थ शाकनाशी है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सभी लोग जवाब दीजिएगा। शाकनाशी है।
इसका प्रयोग कृषि क्षेत्र में खरपतवार को नष्ट करने के लिए किया जाता है। इसका नाम क्या है? ब्यूटाक्लोर। यह एसीटेनिएट वर्ग का एक शाकनाशी है और भारत में इसका प्रयोग धान की खेती के लिए किया जाता है। धान की खेती के लिए भारत में इसका प्रयोग किसके लिए किया जाता है? धान की खेती के लिए किया जाता है। ठीक है, धान की खेती के लिए इसका प्रयोग किया जाता है भारत में। अब देखिए कूट वाले सवाल आ गए। कथन क्या रहा है? कसकूटा अमरबेल परजीवी आवृत बीज का एक उदाहरण है, कथन है। यह पोषी पौधों की पत्तियों को अपना पोषण प्राप्त करता है। बताइए आपके हिसाब से क्या होगा? जितने लोग वीडियो को लाइव देख रहे हैं जल्दी जल्दी कमेंट करें। यहाँ पे ए तो सही है लेकिन आर क्या है? गलत है। माने कसकूटा एक प्रकार की लता है, इसे अमरबेल कहते हैं। यह परजीवी आवृत बीजी पौधों का उदाहरण है। इसमें पत्तियों को पर्णहरिम का पूर्णतः अभाव होता है। इसका तना पोषक के चारों लिपट जाता है और जगह जगह परजीवी मूल निकलकर पोषक के तने के जाइलम तथा फ्लोएम घुस जाते हैं, वहां से भोजन खनिज लवण प्राप्त करते हैं। इस प्रकार ए सही है किंतु आर सही नहीं है, इसलिए इसका उत्तर क्या होगा? डी राइट आंसर है। अगला है फल तथा सब्जियों के मोम के घोल का उपयोग कीजिए। देखिए सभी लोग फटाफट जवाब दीजिएगा। देखिए ऑनलाइन क्लास नोट संबंध में अगर कोई जानकारी चाहिए इस नंबर पर व्हाट्सएप करके आप जानकारी ले सकते हैं। यह सभी क्लास आपके जौनपुर जनपद के सिराजे हिंद से मेरे द्वारा निःशुल्क उपलब्ध है। देखिए ध्यान से देखिएगा आप लोग, मोम की परत फलों और सब्जियों को अधिक दिनों तक सुरक्षित रखने में एक का एक आधुनिक तरीका है। यह परिरक्षण से भिन्न है। यह क्या है? परिरक्षण से भिन्न है, परिरक्षण से अलग है। इनका क्या है? भंडारण काल बढ़ाने के लिए मोम के घोल का प्रयोग किया जाता है। इसका प्रयोग परिवहन के समय फलों और सब्जियों को सड़ने गलने से बचाने के लिए किया जाता है। खाद्य मोम का प्रयोग होता है। यह खाद्य मोम एक महीन परत फलों सब्जियों के छिलके के ऊपर चढ़ाई जाती है। इससे फल सब्जियों आठ से बारह दिनों तक मौसम के प्रभाव से बचे रहते हैं और सड़ते गलते नहीं हैं। मकड़ियों के द्वारा उत्पादित रेशम क्या कहलाता है? टसर रेशम, मूंगा रेशम, गासिम रेशम, अहिंसा रेशम। बताइए जल्दी जल्दी। देखिए यहां पर इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? गाश्मीर रेशम। मकड़ियों द्वारा जो उत्पादित रेशम है उसे क्या कहते हैं? गाश्मीर रेशम के नाम से जानते हैं। यार आप लोग वीडियो को शेयर करिए, लोगों तक पहुंचाइए। बहुत सारे क्लास आपने यूट्यूब पर देखे होंगे, लेकिन अकॉर्डिंग टू सिलेबस जो आजकल परीक्षा में ट्रेंड है, जहां से परीक्षा में सवाल पूछे जाते हैं, ऐसे सवाल आपको प्रायः नहीं मिलते। अब ये रीजनिंग का सवाल आपके सामने है। कह रहा है कि ई की आयु यस की आयु से दो गुनी है, उसकी आयु में अंतर ज्ञात करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी सूचना पर्याप्त है? बताइए आप। देखिए ये गणित का भी ट्रेंडिंग सवाल है, न रीजनिंग में है न गणित में है। अब बताइए जरा कमेंट करके आप लोग, ये वीडियो फेसबुक यूट्यूब दोनों पर लाइव है। देखिए यस की आयु माना यक्स है, यस की आयु क्या होगा, यस है, यक्स है, तो ई की आयु क्या होगी, दोगुनी है, तो ये होगा टू एक्स होगी। अब इसमें कौन सी सूचना है? कह रहा है कि पांच वर्ष पश्चात यस की आयु और ई की आयु क्या होगी। देखिए पांच वर्ष बाद, अगर पांच वर्ष बाद हम यहाँ पर सूचना ए की बात करें तो क्या हो जाएगी, ये एक्स प्लस पाँच हो जाएगी और दूसरा क्या हो जाएगा, टू एक्स प्लस पाँच हो जाएगा, मतलब यस और ई, ये इसकी आयु हो जाएगी। ठीक, अब यहाँ पर इसका अगर हमें मान निकालना होगा तो हम ये क्या हो जाएगा, ये टू एक्स प्लस पाँच बटे हाँ एक्स प्लस पाँच होगा ना, पहले रुक जाइए, यहाँ पे ऐसे हम निकालते हैं, पहले हम ई है ना, तो ई बटे, रुक जाइए, ऐसा सवाल लगा दे कि ताकि आपको गलती भी कभी ना, ई ये हो गए तो हो जाएगा टू एक्स बटे पाँच पहले और एक्स प्लस पाँच, क्या अनुपात है, नौ अनुपात पाँच है, नौ बटे पाँच। इसको हल करिए, एक्स की वैल्यू निकालिए, ये हो गई सूचना नंबर एक। अब दस वर्ष पहले उनकी आयु का अनुपात क्या होगा, दस वर्ष पहले, दस वर्ष पहले अगर हम देखें तो ई की आयु, तो ये क्या हो जाएगा, टू एक्स माइनस टेन बटे ई हो गया ई बटे एक्स। अब यहाँ एक्स माइनस दस अनुपात क्या होगा, तीन अनुपात एक। अब इसमें एक्स की वैल्यू निकालिए, जरा निकालिए एक्स की वैल्यू क्या आती है। अगर दोनों में एक्स की वैल्यू बराबर आए इसका मतलब आपका सवाल सही है। अगर दोनों में देखिए एक्स की वैल्यू कितनी आती है, यहाँ पे त्रिया का गुणा कर दीजिएगा, यहाँ पे भी त्रिया गुणा कर दीजिएगा, अगर दोनों में मान समान आता है तो इसका मतलब आपका कथन सही है। बताइए क्या होगा, जितने लोग वीडियो को लाइव देख रहे हैं फटाफट कमेंट करके बताइए, जितने लोग लाइव देख रहे हैं फटाफट कमेंट करिए। अब यहाँ पर मान अगर बराबर आ रहा है, एक्स की वैल्यू बराबर आ रही है, तो या तो एक हो गया तो दो। चलिए कोई बता रहा है एक्स की वैल्यू यहाँ पे बीस आ रही है, यहाँ पर भी एक्स की वैल्यू बीस आ रही है, तो यहाँ पर एक और दो दोनों, ये तो एक हो गया तो दो, मतलब दोनों या तो ये होगा या तो ये, या इसलिए इसका उत्तर क्या होगा, ये होगा सी। दोनों में नहीं होगा, या तो ये लगाइए चाहे वो लगाइए। अगला सवाल आपके सामने है, कह रहा है कि एक पिता की उम्र उसके पुत्र की उम्र की नौ गुनी है। माने अगर पुत्र है, अगर हम सन की बात करें तो जो सन है यक्स वर्ष का है, जो फादर है वो कितना है, नौ गुना, नौ यक्स है। फिर कह रहा है माता की उम्र उस पुत्र की उम्र की आठ गुनी है। अगर माता की उम्र की बात करें, मदर की उम्र की बात की जाए तो कितनी है, आठ गुनी है, माने आठ एक्स है।
अब क्या रहा है, पिता और माता की उम्र का योगफल इकतीस वर्ष है तो पुत्र की उम्र क्या होगी। अरे एकदम आसान प्रश्न है। अब देखिए माता पिता माने फादर और माता माने नौ यक्स प्लस आठ यक्स बराबर इक्यावन, नौ आठ सत्रह यक्स बराबर इक्यावन, तो यक्स बराबर इक्यावन बटे सत्रह कट गया तीन, क्या हो गया तीन। अब पुत्र क्या है यहाँ पे तीन, यक्स बराबर तीन। इस प्रकार पुत्र की उम्र क्या होगी, तीन वर्ष होगी। और फादर की उम्र ज्ञात करना होगा तो नौ गुणे तीन सत्ताईस वर्ष, माता की उम्र ज्ञात करना आठ त्रिक चौबीस साल। तो यहाँ पे बेटा तीन साल का है, पिता सत्ताईस साल का, माता चौबीस साल की है। एकदम आसान, एकदम हलवा प्रश्न है, बस गलती मत करिएगा, थोड़ा सा ध्यान लगाइएगा। गणित के सवाल बहुत ही आसान तरीके से आप लगा सकते हैं, जैसा कहता जाए बस वैसा करते चलेगा। ठीक, चलते हैं एक और अगले प्रश्न की तरफ। कह रहा है कि तीन से विभाज्य संख्याओं को छोड़कर एक से निन्यानवे संख्याओं तक की गिनती में अंक पांच कितनी बार आएगा। अब देखिए एक से निन्यानवे संख्या देखा जाए जो तीन से विभाज्य ऐसी कितनी संख्याएं हैं, जैसे आ, तीन पच्चीस यहाँ पे पंद्रह हो जाएगा, फिर पंद्रह फिर पैंतालीस, फिर ये पंद्रह सही भाग देते हैं ना, फिर ये पैंतालीस हो जाएगा, इसे पाँच भी आएगा, तीन से कटेगा, फिर पैंतालीस, फिर इक्यावन आएगा, फिर तीन से भी कट रहा है, पाँच भी इसमें है, चौवन है, ये तीन से भी कटेगा, पाँच भी इसमें, संतावन है, तीन से कटेगा, पाँच भी है, पचहत्तर है, ये तीन से भी कटेगा, इसमें पाँच भी है। अब कह रहा है इनमें कुल संख्या क्या है, छः है। अब एक से निन्यानवे तक गिनती में अंक पाँच कुल संख्या उन्नीस में में आता है। इसमें से क्या करेंगे आप बताइए जरा कमेंट सेक्शन में क्या होगा। पांच गिनती में अंक पांच कितनी बार आएगा, इनको छोड़ दिया जाए, इनको क्या करना है, छोड़ देना है। अगर इनको छोड़ देंगे, वैसे अगर पांच कितनी बार आता है, पांच वैसे उन्नीस बार आएगा, और अगर ये निकाल दिया जाए तो कितनी बार होगा, चौदह बार। ये प्रश्न होगा बी। थोड़ा सा टेक्निकल सवाल है। वैसे अगर देखा जाए एक से लेकर निन्यानवे तक में पांच जो है उन्नीस बार आता है, कितनी बार आएगा, उन्नीस बार। लेकिन तीन से कटने वाला निकाल दिए, तीन से कितना कटेगा, रुक जाइए बताइए। अगर आप पांच की बारंबारता करेंगे तो क्या होगा, चौदह बार आएगा। ठीक है, चलिए अगला सवाल यहाँ पे ज्ञात करना। ऐसे सवाल को ज्ञात करने का एक छोटा सा ट्रिक है। जितने इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं जरा फटाफट कमेंट करिए। देखिए यहाँ पर ऐसे सवाल को ज्ञात करने का एक तरीका है।
देखिए क्या तरीका है, यहाँ पर इसको दो बार स्क्वायर करते हैं। यहाँ पर इसकी अगर हम वैल्यू निकालना होगा, जैसे हम ये जानते हैं दोनों पक्षों का अगर स्क्वायर कर देंगे तो ये हो जाएगा यक्स स्क्वायर प्लस एक बट्टा यक्स स्क्वायर बराबर, इसकी वैल्यू पाँच है तो पाँच का स्क्वायर माइनस दो हो जाएगा। अब फिर इसका भी स्क्वायर करना है, जब इसका भी स्क्वायर करेंगे यक्स घाते चार प्लस एक बट्टा यक्स घाते चार बराबर, ये पाँच पच्चीस पच्चीस माइनस दो हो गया तेईस, अब यहाँ हो जाएगा तेईस का स्क्वायर माइनस, ये ट्रिक है मैं आगे क्लास में पढ़ा दूंगा ये ट्रिक कैसे निकलेगा, माइनस दो, तो तेईस का स्क्वायर होता है पाँच सौ उनतीस, पाँच सौ उनतीस माइनस दो बराबर पाँच सौ सत्ताईस, अर्थात इस प्रश्न का सही विकल्प क्या होगा, सी। ऐसे प्रश्न को हल करने का एक तरीका मैं बता रहा हूँ, छोटा सा ट्रिक। यहाँ पर मान लीजिए यह एक है, ए है, इसमें हम निकालते हैं एक का स्क्वायर माइनस दो, फिर पूरे का स्क्वायर, ध्यान दीजिएगा, फिर पूरे का स्क्वायर, फिर माइनस दो। यही तरीका है, मात्र कुछ सेकंड में ऐसे प्रश्न का उत्तर आपको आ जाएगा। ध्यान से देखिएगा सभी लोग, कैसे देखिए, माना ये x plus एक बटा एक्स बराबर ए हो, तो ए का स्क्वायर माइनस दो, ए का स्क्वायर माइनस, ध्यान से मैं देखिए लगा रहा हूँ दोबारा, पाँच का स्क्वायर माइनस दो, पूरे के स्क्वायर माइनस दो, तो पाँच का स्क्वायर कितना हो जाएगा, पाँच पच्चीस पच्चीस में से दो गया, मैं देखिए हल करके दिखा दे रहा हूँ ना, आप लोग कहेंगे सर कैसे लगा, माइनस दो, ये हो जाएगा तेईस, तेईस का स्क्वायर माइनस दो, ये हो जाएगा पाँच सौ उनतीस, एकदम ट्रिकी है, क्या हो जाएगा पाँच सौ सत्ताईस, एकदम ट्रिकी माने बिना फार्मूले के। मैं ऐसे आगे भी जब आप लोग गणित सवाल पढ़ेंगे, ठीक है, तो यहां पर जो कॉन्सेप्ट है वो आपका पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा। हाँ देखिए इसमें मैथ भी आता तो मैं मैथ भी करा दे रहा हूँ, रीजनिंग भी आएगी, ठीक। अच्छा यही प्रश्न फिर आ गया आपका। अब अगला है, देखिए यहाँ पे गणित का सवाल है, इसको मैं हल करा दे रहा हूँ। कह रहा है कि एक समबाहु त्रिभुज, एक समबाहु त्रिभुज की तीन भुजाएं x plus one, nine minus x, पाँच एक्स प्लस तीन निरूपित की जाती हैं, ऐसे कितने त्रिभुज संभव है। देखिए यहाँ पर समबाहु त्रिभुज में दो भुजाएं बराबर होती हैं, दो भुजाएं बराबर कर चर राशि x मान लेते हैं, माने दो भुजाएं अगर बराबर हैं, जैसे ही मान लीजिए ये समबाहु त्रिभुज, ये दोनों भुजा को मान लेते हैं x है, तो यहाँ पर x plus one और नाइन माइनस एक्स, अगर इसको हम दोनों को इक्वल कर ले, इन दोनों को मान लेते हैं हम इक्वल कर लेते हैं। देखिए काफ़ी लंबा सवाल लगेगा, तो इसका मान हो जाएगा x plus, देखिए लगे कैसे, x plus one बराबर नाइन माइनस एक्स, एक्स की वैल्यू निकालेंगे तो यहाँ पे x बराबर क्या हो जाएगा, नौ इधर आएगा आठ, एक्स प्लस दो एक्स बराबर एक्स बराबर यहाँ पे चार हो जाएगा। अब यहाँ पे चार मान रखिए, जब यहाँ पे हम चार मान रख देंगे तो क्या आ जाएगा, x की वैल्यू चार रखेंगे, तो जब यहाँ पे x की वैल्यू चार रखेंगे, x plus one है, x plus one है माने यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक मान पाँच आएगा, नौ माइनस एक्स है, नौ में से चार गया, फिर दूसरा मान पाँच आएगा, पाँच एक्स है माने पाँच चौबीस में से तीन गया, सत्रह आएगा।
ठीक है, तो यहां पर हम जानते हैं कि कैसे होगा कि पाँच प्लस पाँच इनका योग कर दीजिए और यह उससे बड़ा है, पाँच पाँच दस सत्रह है। तो यहाँ पर हमने ये देखा कि अब इसकी वैल्यू हम रखेंगे तो x की वैल्यू हम x plus one पाँच एक्स रखेंगे, तो यहाँ पर जो त्रिभुज बनेगा वह केवल एक त्रिभुज बनेगा। कितना बनेगा? केवल एक त्रिभुज बनेगा। ठीक है, अब चलते हैं एक और सवाल की तरफ। एक त्रिभुज बनेगा केवल। अब इस पर मान रखेंगे, एक मान और रखेंगे, ठीक है, x plus one x plus one और पाँच एक्स माइनस तीन रख के देखेंगे, फिर दूसरा संभावित मान आएगा, उसके बाद फिर एक मान रखेंगे तो इसका एक ही त्रिभुज बनेगा। दो गोलों के पृष्ठों का क्षेत्रफल का अनुपात नौ अनुपात चार है, तो उनके आयतनों का अनुपात क्या होगा? ऐसा सवाल जब भी आए तो याद रखिएगा, इनका वर्गमूल निकालने के बाद इनका घन कर देंगे, जो इस प्रश्न का उत्तर होगा वही आपका उत्तर आएगा। एक इसका ट्रिक है, ये क्षेत्रफलों का अनुपात है तो ये इसका माने वर्ग है, इनका क्या करिएगा, इसका सूत्र क्या है, अगर आयतनों का अनुपात पूछे तो पहले क्या करिएगा, पहले नौ बटे चार का वर्गमूल निकालिएगा, फिर जितना आएगा इनका घन कर देंगे, आयतन निकालेंगे, उनका उत्तर। माने सबसे पहले इनकी भुजा निकालेंगे, ठीक है, दूसरी बार इसका क्यूब कर देंगे तो ये हो जाएगा कितना, तीन बटे दो हो जाएगा, फिर इसका क्यूब करेंगे तो हो जाएगा सत्ताईस बटे आठ। माने इस प्रश्न का जो उत्तर होगा वो हो जाएगा सत्ताईस अनुपात आठ। यह इसका ट्रिक है, मैं आगे आपको सिखाऊंगा, क्योंकि पहले देखिए वर्गों का क्षेत्रफल माने भुजा का स्क्वायर होता है, उसका वर्गमूल निकालेंगे तो इसकी जो भुजा निकलेगी वो तीन अनुपात दो, माने यहाँ पर, ठीक है, ये ट्रिक के माध्यम से है। ठीक, इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा, ये होगा बी। यदि एक बारंबारता बंटन में किसी वर्ग की निम्न और उच्च सीमाएं दस और चालीस हों तो वर्ग का मध्य बिंदु क्या होगा? एकदम आसान प्रश्न है। मध्य बिंदु निकालने के लिए दोनों वर्गों को योग करके बटा दो कर देंगे तो यह क्या होगा, दस प्लस चालीस बटे दो तो पचास बटे दो बराबर पच्चीस। इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा, ए। मतलब तुरंत सवाल का जवाब लीजिएगा। ठीक, आगे देखेंगे कि भारत कृषि योग्य भूमि का लगभग कितना प्रतिशत उत्तर प्रदेश में है। एकदम हलवा प्रश्न है। तो अगर इस प्रश्न का उत्तर आपके परीक्षा में देना हो तो क्या देंगे, बताइए सभी लोग फटाफट कमेंट करके। इसके बाद हम लोग तेजी से आगे बढ़ेंगे, क्योंकि रेस के घोड़े हमेशा रेस में अच्छे लगते हैं, खेत में नहीं। लगभग पंद्रह परसेंट कितना होगा, पंद्रह परसेंट होगा। कौन कह रहा है कि इंडियन ज्योग्राफी खाली आता है? यार किस दुनिया में है, लगता है एक ही सवाल देख रहे हैं क्या?
देखिए उत्तर प्रदेश स्पेशल भी है। उत्तर प्रदेश के किस जिले में देश की प्रथम पुलिस संग्रहालय की स्थापना की गई? बताइए जल्दी जल्दी कमेंट करके। पुलिस संग्रहालय की स्थापना कहाँ की गई? तो यहां होगा गाजियाबाद में। Global hand washing day most important, ये कई भर्ती परीक्षा में आपका सवाल पूछा गया, रट लीजिए। ग्लोबल हैंड वॉशिंग डे, विश्व हाथ धुलाई दिवस कब मनाया जाता है? तो यह प्रत्येक वर्ष पंद्रह अक्टूबर को, और यह पहली बार दो हज़ार बीस में मनाया गया था। ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्स की शुरुआत होती है और आप देखा होगा कि कोविड नाइन्टीन के महामारी में इसका थीम क्या था, कमेंट करके बताइएगा। छठवां बार अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के मध्य कब से कब आयोजित किया गया? तो बारह से बाईस से पच्चीस दिसंबर दो हज़ार बीस को। ठीक, अक्टूबर दो हज़ार बीस में भारत सरकार द्वारा अनुशासित आठ समुद्र तटों को अंतर्राष्ट्रीय ब्लू फ्लैग प्रमाणन प्राप्त हुआ। कौन सा समुद्र तट भारत सरकार द्वारा अंतर्राष्ट्रीय ब्लू फ्लैग प्रमाणन के लिए अनुशासित नहीं किया गया था? बताइए। अगर आठों का नाम आपको पता हो तो बताइए। इसमें से सभी लोग फटाफट कमेंट करके बताइए, जितने लोग वीडियो को लाइव देख रहे हैं सभी लोग फटाफट कमेंट करें। देखिए, शिवराजपुर गुजरात, घोखला द्वीप, राजधाना नगर, लेकिन कनारा केरल तट नहीं है। इसलिए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? सी होगा। ठीक है, शिवराजमपुरम है, ये द्वारका गुजरात में है, घोखला द्वीप कासरकोड, पादुबिद्री कर्नाटक, कप्पड़ केरल, ऋषिकोंडा आंध्र प्रदेश, गोल्डनपुरी उड़ीसा में है, राधानगर अंडमान निकोबार द्वीप में है, कनारा तट नहीं है। अगला सवाल, नौ अक्टूबर दो हज़ार बीस को anti radiation missile Rudram first का सफल परीक्षण किया गया। इससे संबंधित निम्नलिखित कथनों पर जल्दी से विचार करिएगा। देखिए, इसका परीक्षण अरब सागर में किया गया? जी नहीं, ये इसरो के द्वारा किया गया। ठीक है, व्हीलर द्वीप से किया गया। कहां पे? व्हीलर द्वीप से, ये गलत हो गया। यह डी आर डी ओ द्वारा विकसित देश की पहली स्वदेशी एंटी मिसाइल है, सही बात। इसका परीक्षण Sukhoi thirty M K I fighter craft से किया गया, ये भी सही है। मतलब अरब सागर में नहीं किया गया, ये बंगाली खाड़ी में किया गया, व्हीलर द्वीप से किया गया। कहां पे? व्हीलर द्वीप। रट लीजिएगा, लिख लीजिएगा, कहां पे किया गया? व्हीलर द्वीप, उड़ीसा के तट पर, व्हीलर द्वीप पे। ठीक है, इसका मतलब ये गलत है, माने दो और तीन सही है, माने इस प्रश्न का जो सही विकल्प है वो ए है। क्लियर हो रहा है? जिसको क्लियर नहीं दिख रहा है वह तीन डॉट बिंदु पर क्लिक कर कर वीडियो की क्वालिटी बढ़ा ले, वीडियो पूरी तरह से साफ एच डी दिखाई देगा।
अगला है आपके सामने, नौ अक्टूबर दो हज़ार बीस को जल शक्ति मंत्रालय द्वारा जारी प्रेस विज्ञप्ति के अनुसार कौन सा राज्य प्रत्येक ग्रामीण घर में नल कनेक्शन उपलब्ध कराकर देश का हर घर जल राज्य बनने जा रहा है? यह है आपका गोवा राज्य। वर्तमान में गोवा के मुख्यमंत्री कौन है? कमेंट सेक्शन में जवाब दीजिए। अगला सवाल काफी इंपॉर्टेंट है, जल्दी जल्दी कमेंट करिएगा। अरे वीडियो को शेयर करिए, डेली क्लास टाइम से आइए तभी तो चीजें सीखेंगे। कामाख्या मंदिर भारत के किस आधुनिक राज्य में है? कामाख्या मंदिर किस राज्य में है? असम में है। असम में कहां भैया, असम में कहां है? यहां पर नीलांचल पर्वत पर है। किस पर? नीलांचल पर्वत पर है। ठीक है, यह मंदिर असम की राजधानी दिसपुर के पास है। भारत के संविधान का निर्माता किसे माना जाता है? एकदम हलवा सवाल है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को माना जाता है। ठीक, अगर सरकारी शिक्षक बनना है वीडियो अंत तक बने रहना, कॉपी कलम लेकर वीडियो को फटाफट शेयर मारते रहिए। अगला सवाल, आय और उपभोग में किस प्रकार का संबंध है? यह इकोनॉमिक्स का सवाल है। देखिए, आय बढ़ने पर उपभोग व्यय बढ़ता है। आय बढ़ने पर जिसे आपकी कमाई बढ़ेगी, आप लोग सरकारी टीचर हो जाएंगे भाई, सरकारी शिक्षक बन जाएंगे जब आप लोग, क्या होगा, आय बढ़ेगा तो व्यय भी बढ़ेगा। पहले लोग स्कूटी खरीदेंगे, बुलेट लेंगे लोग, रेसर का बाइक लेंगे, उसके बाद मोबाइल खरीदेंगे आप सब, फिर घर में मम्मी पापा के लिए कुछ करेंगे, घर बनवाएंगे, तो आप क्या करेंगे, व्यय बढ़ेगा। लेकिन उपभोग में होने वाली वृद्धि आय में होने वाली वृद्धि से कम होगी। माने इसका संबंध क्या होगा, सीधा सीधा होगा। माने आय बढ़ने पर उपभोग व्यय बढ़ेगा, लेकिन उपभोग में होने वाली वृद्धि आय में होने वाली वृद्धि से कम ही होती है। सियाचिन जाने वाले प्रथम भारतीय प्रधानमंत्री निम्न में से कौन थे? सियाचिन जाने वाले पहले प्रधानमंत्री कौन थे? पहले थे मनमोहन सिंह। उसके बाद कौन गया, कमेंट करके बताइएगा। कब? बारह जून दो हज़ार पांच को पहले प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह थे। क्लियर?
यार वीडियो को शेयर करिए जल्दी जल्दी, लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए। स्वामी दयानंद सरस्वती ने किस शहर में अठारह सौ पचहत्तर में आर्य समाज की स्थापना की? डेली क्लास का टाइम यही है, सभी लोग कल टाइम से लाइव रहिएगा। स्वामी दयानंद सरस्वती ने किस शहर में अठारह सौ पचहत्तर में आर्य समाज की स्थापना की? आर्य समाज की स्थापना मुंबई, बंबई, बॉम्बे में किया। कहीं मुंबई है, कहीं बॉम्बे है। इनकी जो पुस्तक है सत्यार्थ प्रकाश, मोस्ट इंपॉर्टेंट, लिख लीजिएगा सत्यार्थ प्रकाश, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। अगर आप सिलेक्शन के लिए पढ़ रहे हैं तो ये बातें जान लीजिएगा। भारत के प्रथम फील्ड मार्शल कौन थे? J N Chaudhary, O P Malhotra, K M Thimayya, M H K Manekshaw. तो सैन मानेकशॉ उन्नीस सौ इकहत्तर में, और बांग्लादेश को स्वतंत्र कराने में इनकी सबसे अहम भूमिका थी। घरेलू विद्युत केबल में प्रयोग की जाने वाली धातु निम्न में से कौन सी है? बहुत इंपॉर्टेंट है सभी के लिए, जितने लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं। तांबा है। एकदम रट लीजिएगा, एकदम सरल और हलवा वाला प्रश्न है, विज्ञान का सवाल है। रखो और निकालो निम्न में से किसकी नीति है? भैया किसमें? अब कोरोना आ गया, कोविड आ गया था कुछ दिन पहले, आपने देखा होगा, तो कोविड समय कौन से विभाग लोग बाहर निकालने लगे? पूंजी बात। रखो और निकालो, जरूरत है रखो, जरूरत नहीं निकाल दो। ये इकोनॉमिक्स का सवाल है। टेस्ट क्रिकेट में तिहरा शतक बनाने वाला प्रथम भारतीय क्रिकेटर कौन है? सभी लोग फटाफट कमेंट करके बताइए। देखिए आप लोग ऑनलाइन क्लास नोट्स संबंध में अगर कोई जानकारी चाहिए तो इस नंबर पर आप व्हाट्सएप करके जानकारी ले सकते हैं। मेरी क्लास निःशुल्क देश हित में राष्ट्र हित में आप सभी के लिए उपलब्ध है। यह क्लास जौनपुर जनपद के सिराजे हिंद से आप सभी के लिए लाइव चल रहा है। डेली क्लास के लिंक के लिए आप सभी लोग टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, durgesh sir सर्च करके, E learning with Durgesh, Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, E learning with Durgesh है। यहाँ पर आपका होगा वीरेंद्र सहवाग, इन्हें हम मुल्तान का सुल्तान भी कहते हैं। इन्होंने पहली बार मुल्तान में मार्च दो हज़ार चार में तेरह शतक मुल्तान स्टेडियम में पाकिस्तान के विरुद्ध लगाया था। ठीक है, भारत में सबसे पुराना गिरजाघर कौन सा है? सेंट थॉमस चर्च किस राज्य में स्थित है? सेंट थॉमस चर्च कहां पर है?
इसका पूरा नाम क्या है? Saint Thomas Syro Malabar Catholic Church है। यह कहां पर है? केरल में है। केरल में भी किस स्थान पर है? त्रिशूर में। कहां पर है? ये है त्रिशूर। कहां पर है? त्रिशूर जिले के पास पालापुर में है। कहां पर है? पालापुर में। यह भारत में सबसे पुराना रोमी सीरियन चर्च है। यह भारत का सबसे पुराना कौन सा चर्च है? लिखना चाहें लिख लीजिएगा, क्योंकि सिलेक्शन के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यह आपका रोमी सीरियन चर्च है, सीरियन चर्च है। यह भारत का सबसे पुराना रोमी सीरियन चर्च है। त्रिशूर केरल के पास है। यह पालापुर के पास, पालापुर। तो आज आपकी पचास प्रश्नों की सीरीज समाप्त होती है इस क्लास के साथ। फिर मिलते हैं कल इसी समय। आप लोग जुड़े रहिएगा, क्योंकि क्लास में जो थियरी पढ़ाते हैं हम, क्लास के साथ प्रश्न बैंक की जो व्याख्या करते हैं, वो आपके लिए सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। इसके लिए अगले दिन आप लोग क्लास में बने रहिएगा। यह क्लास केवल लाइव होगा। अगर क्लास बेहतर लगे अपने सभी साथी मित्रों को शेयर करिएगा। अगर सरकारी शिक्षक बनना है, इस सीरीज को पढ़ना होगा, बहुत सारे प्रश्न आपको हूबहू परीक्षा में मिल जाएंगे, क्योंकि रेस के घोड़े हमेशा रेस में अच्छे लगते हैं। जीएस, जीके, करंट, विविध, उत्तर प्रदेश स्पेशल, रीजनिंग, मैथमेटिक्स के साथ साथ उन विविध तथ्यों को हम आपके बीच समायोजन करते हैं ताकि आप सिलेक्शन के और नजदीक चले और माँ बाप का नाम रोशन करें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। यह वीडियो फेसबुक पे भी, यूट्यूब पर भी आप लाइव देख रहे हैं और घर बैठे नोट्स प्राप्त कर सकते हैं। मेरी क्लासेज यहाँ पर निःशुल्क उपलब्ध हैं। देश हित में, राष्ट्र हित में। Bye bye. हाँ, साइंस भी था, विज्ञान भी था, जीएस जीके में विज्ञान आ जाता है, इकोनॉमिक्स है, इतिहास, भूगोल, भारतीय संविधान, सामान्य विज्ञान, तीनों उसमें आ जाता है। जय हिंद, जय भारत। अगली क्लास के लिए तैयार रहिएगा, ठीक है। चलते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। जितने लोगों ने वीडियो को शेयर किया, लाइक किया, उनका दिल से thank you. भगवान करे अगली भर्ती में आपका चयन पक्का हो। हाँ, इसके अलावा विज्ञान की, गणित की, एस एस टी सामाजिक अध्ययन की, पर्यावरण की, गणित और भाषा की तीनों हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत की विशेष स्पेशल क्लास है, उसके लिए आप लोग जुड़े रहिएगा। क्लास की टाइमिंग आपको टेलीग्राम पर उपलब्ध हो जाएगी। टेलीग्राम पर सभी लोग जुड़ जाइएगा, क्योंकि रेस के घोड़े हमेशा रेस में अच्छे लगते हैं, खेत में नहीं। ठीक, जय हिंद, बाय बाय।